हलो एवरिवान वेलकॉम टू माई कीचान नितीस कीचान इन युएसे कल हम बनाने वाले है खमार लेकिन इसकी तयारी हम आज से करेंगे यह मैंने एक छोटी सी वाड की लिए है आप कोई भी माफ सेट कर लीजिए यह वाड की बरके में चने की दाल लोंगी चने की दाल और टूबाड की मुल्ट की दाल लोंगी दो अब हम आधी वाड की उड़त की दाल लेंगे आधी वाड की चावल लिया है मैंने चास्मीन का चावल लिया है अब हम इसे दो तिन बार पानी से धो के रात पर फीकोएंगे अब इसमें अब इसमें मैंने पानी डाला है और अब हम आठ गंटे के लिए इसे ही चोड़ देंगे भीकोएंगे अब हमारी यह दाल अच्छी तरह पीक चुकी है मैंने ओवरनाइट के लिए पीकोई थी अब हम इसे पीस लेंगे तो पहले में यहां से तो यहां में दहीं ले रही हूं खटा वह में पीक्सी में डालोंगे अब मेस में अब मैस में यह चोटी सी कोटोरी है यह बर्के में पानी डाल रहे हैं अब हम इसे पीस लेंगे यह सारी डाल पीस ली है एसा पीसना है थोड़ा सा दरदरा एसा निकल देंगे अब हम इसे थोड़ा सा फेट लेंगे इस तर आपको पाच मिनीट इसा करना है आप थोड़ा सा बड़ा ही बर्तन लेना क्योंकि यह फूल कर वर्ना बाहर आ जाएगा मेरा छोटा सा ही है अब हम इसे डग के आठ घंटे के लिए गरम जगा में रख देंगे यहां हमारा खमन का लोड़ का आठ घंटा हो चुका है आप देख सकते हो अच्छी तरह से आठा आ चुका है अब इन में से मैं आठा ही यूज़ करूंगी यहां मैंने खमन बनाने के लिए एक स्टीमर लिया है उसने मैंने पानी डालके स्टॉव ओन कर दिया है अब इसे ढख देंगे और खमन की तयारी करेंगे यहां मैंने आधा ही बेटर लिया है और इसके लिए मसाला पहले पीस लेंगे यहां मैंने अध्रक का टूपड़ा लिया है छोटा सा और हरी मिर्च लिया है आपको चितनी तीखी पसंद है उसे प्रकाल लीचिएगा कम या ज्यादा कर सकते हो पहले मैं इसे पीस लूँग अब यहां मैंने मसाला पीस लिया है वह इसमें डालूँगे और थोड़ी सी हल्दी ज्यादा नहीं डालनी है नमक स्वादन उसार और थोड़ी सी हींग और दो चमच होईल जहां मैंने सींग तेल लिया है और एक चमच इस दीश में फिर डाल देती हूं स्टीमर में स्टीम करने के विए इससे हम मिक्स कर लेंगे यहां में बेटर चकलूंगी अगर कुछ कम है तो डाल सकती हूं नमक कम है अगर आपको सुगर पसंद है तो आप सुगर भी डाल सकते हो एसा गाठा होना चाहिए अब हम इसमें इनो डालेंगे यहां पोई स्प्रेट कर लेंगे और यहां आधी चमच इतना इनो डाल रहे हूं और इसे अच्छी तरह से विक्स करेंगे अब यह पूल चुका है अब हम इस थाली में डाल के स्टीव करेंगे थोड़ा सा ब्लेक पेपर डाल रहे हूं उपकर त्रस किया हुआ और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर अब मैं इससे स्टीमर में रख दूंगे 15 मिनिट के लिए खाने के लिए मिर्ची चाहिए तो मैं मिर्ची बना लेती हूं और तड़के के लिए थोड़ा सा धन्या भी काट लूंगे पीसा हुआ जीरा है नमक है और थोड़ा सा ओहिल इसे हम मिक्स करके माइक्रोवेव में वन मिनिट के लिए कवर करके कुक कर लूंगे तयार हो गई है यहां मैंने लाल कलर का रेडिस लिया है उसका मैं पीस कर लूंगी वह छोटा नहीं किया है बाइट साइज का किया है यहां मैंने रेड ओनियन लिया है आप स्वीट ओनियन भी ले सकते हो कोई भी ओनियन ले सकते हो इसका भी मैं बड़ा बड़ा ही पीस करूंगी बाइट साइज का आप आप है और यह दन्या में छोटा छोटा क्राट होंगी अच्छुटा च्छुटा काट होंगी और यहां मैंने टोमेटो की चटनी बनाई है, खमन के साथ खाने के लिए, अब यहां हमारी पंदरा मीलिट हो चुकी है, हमारा खमन रेडी हो चुका है, अच्छी तरह से फूल गया है, लेकिन फिर भी मैं एक बार चेक कर लेती हूं, नाई ठेक दम क्लीन है, इसका मदलब हमारा खमन पंख चुका है, अब हमारा खमन ठंडा होके रेडी हो गया था, तो मैंने काट लिया है, अब यहां देख सकते हो कितने जालीदार बना है, अब हम इस पर ठड़का लगाएंगे, यहां में धन्या डाल देती हूं, यहां मेंने छोटा सा पेंड लिया है, हम इसमें ओईल डालेंगे, एक चमच, दो चमच, तीन चमच, मैंने तीन चमच इतना ओईल डाला है, अब हमारा ओईल गरम हो चुका है, इसमें राई डालूंगे, अबले, इस खमण में डालूँ पर अब यह बन कर रेड़ी हो गया है अब में यहां हमारा खमन रेड़ी हो चुका है थैंक यू पर वोचिंग मैं वीडियो लाइक शेव और सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक यू सो मच अब भी यह रेसीपी देखकर जरूर बनाएगा और बहुत ही अच्छा बनेगा यहां मैं चटनी के साथ ट्राइ कर रही हूँ बहुत ही अच्छा बना है घ्रीजय़ उंढेृ észॉप Alrighty यह यह झाल झाल यह